Good morning friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। बिहार दरोगा 2213 मुख्य परीक्षा के लिए लगातार हम लोग विभिन्न पब्लिकेशन के प्रैक्टिस सेट ला रहे हैं। मकसद ये है कि एग्जाम से पहले आप इतने अभ्यस्त हो जाएं ताकि एग्जामिनेशन हॉल में आपको जब भी कोई नया क्वेश्चन आए तो आप इजी महसूस करें और अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर उसको सॉल्व करने की स्थिति में होंगे। हम लोग प्लेटफॉर्म वॉल्यूम वन को कर रहे हैं, इसमें आज हम लोग प्रैक्टिस सेट चार के साथ अवेलेबल हो चुके हैं। बहुत ही शानदार सेट होने वाला है और आज का कट ऑफ रखा गया है 72 और इसका पीडीएफ भी हमारे Telegram Channel पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। देखिए, इस सेट का कट ऑफ ऑल्दो 72 रखा गया है, लेकिन इसमें दो कंडीशन है, यानी कि यदि आप 70 करते हैं, 70 तक स्कोर कर लेते हैं मतलब आपकी तैयारी अच्छी है, और यदि 75 करते हैं इसका मतलब तैयारी आपकी बेहतर समझी जा सकती है। वैसे इसका स्कोर जो है 72 और 70 से कम आता है इसका मतलब है आपको जो है और मेहनत करने की आवश्यकता है। देखिए, कंपटीशन का लेवल टफ हो गया है, इस चीज़ को आप हमेशा दिमाग में रखिएगा। आपका थोड़ा थोड़ा मेहनत, ठीक है ना, आपको उस आ, मतलब कि ऊंचाइयों तक पहुंचाएगा जहां आपका मेरिट निश्चित रूप से बनेगा। तो घबराना नहीं है, अभी समय काफ़ी है, मेहनत करते जाएं और साथ साथ ये जो प्रैक्टिस सेट मैं यहाँ पर ला रहा हूँ ना, आप लोगों को जो मैंने सिलेबस बता दिया है उसको भी फॉलो करते रहें, तब आपको इसका पूरा एकदम ज़्यादा बेहतर फायदा हो पाएगा। तो चलिए बिना वक्त के वीडियो को शुरू करते हैं। आज के सेट का प्रथम प्रश्न कि किसी निम्न स्तरीय वस्तु की मांग में गिरावट उपभोक्ता की आय में डैश के साथ होती है। बहुत ही सिंपल सा शब्द है कि यदि आपका उपभोक्ता का आय बढ़ेगा तो वो चाहेगा कि हम और जो है स्टैंडर्ड क्वालिटी के सामान को खरीदेंगे, तो ऑब्वियसली जो निम्न स्तरीय सामान होगा उसका मांग घट जाएगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि निम्न स्तरीय वस्तु की मांग में गिरावट किसके कारण होगा, तो उपभोक्ता के आय में वृद्धि के साथ हो जाएगा। अगला प्रश्न, पशुओं के प्रति क्रूरता को रोकथाम भारत के संविधान की किस सॉरी भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में दी गई है, यह सूची किससे संबंध है, केंद्र सूची से, राज्य सूची से या फिर समवर्ती सूची से? तो जो पशुओं पर क्रूरता की रोकथाम जो है ये समवर्ती सूची का विषय है, यानी कि राज्य का भी ये दायित्व होगा और केंद्र का भी दायित्व होगा। वैसे भारतीय संविधान के भाग चार, जिसको आपको राज्य की नीति निर्देशक तत्व कहते हैं, उसके जो अनुच्छेद 48 में जो है इस चीज़ का किया गया है, कृषि एवं पशुपालन के संबंध में किया गया है। उसी में 48 का क बोलता है कि आपको क्या, कि आपको पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन्य जीवों की रक्षा करता है, ठीक है ना। तो वहीं पर भी इन चीज़ों की बात आएगी, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। इसके अलावा आप देख लीजिए इक्यावन का कोई भी बोलता है कि छह जो बोलता है कि प्राकृतिक पर्यावरण रक्षा और उसके संवर्धन से जुड़ा हुआ है, तो ये भी आपको कुछ याद रखना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रसिद्ध यात्री और लेखक मोहम्मद इब्न बतूता किस देश से संबंधित है जिन्होंने चौदहवीं शताब्दी में भारत सहित कई देशों की यात्रा की थी? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, ये मोरक्को निवासी था, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ठीक है ना। और जो है ये जो है तेरह सौ जो है तैंतीस ईस्वी में अफगानिस्तान के रास्ते भारत आया था, ठीक है। और इनकी बहुत ही फेमस पुस्तक क्या है, तो रहेला जो है इनकी यात्रा वृत्तांत है, बहुत ही फेमस है। चलिए और अगला प्रश्न देख लेते हैं। जब हम मशीन द्वारा जो है जब हम किसी मशीन का उपयोग करते हैं तो घर्षण से उत्पन्न उष्मा नष्ट हो जाती है, यह उष्मा डैश के कारण उत्पन्न होती है। चार ऑप्शन इतना देख लीजिए, आप लोगों को यदि समस्या हो तो वीडियो को पॉज करके अपने ऑप्शंस को एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा घर्षण। देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपको प्रश्न में ही छिपा हुआ है। जब हम किसी मशीन का उपयोग करते हैं तो घर्षण से उष्मा नष्ट हो जाती है, यह उष्मा किसके कारण उत्पन्न होती है, तो स्पष्ट कहा गया कि घर्षण से उत्पन्न उष्मा, ऑब्वियसली इसका उत्तर घर्षण ही हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। दोस्त मोहम्मद खान के खिलाफ अठारह सौ अड़तीस में हुई त्रिपक्षीय संधि में किन किन नेताओं ने हस्ताक्षर किया था?
Lord Ellenborough, Maharaja Ranjit Singh, Shujauddaula, Lord Auckland, Maharaja Ranjit Singh या शाह शुजादौला। इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए ये जो संधि हुई थी अठारह सौ अड़तीस में हुई थी, ठीक है ना, इसमें दोस्त मोहम्मद खान अफगानिस्तान के शासक और बराकजय वंश का संस्थापक था, ठीक है ना, तो उसके खिलाफ जो है किसने की थी, तो लॉर्ड ऑकलैंड, महाराजा रंजीत सिंह और शाह शुजा ने एक संधि की थी, ठीक है ना, और त्रिपक्षीय संधि के तहत ब्रिटिश सेना को पंजाब से गुजरने का अवसर प्राप्त हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे मैथ का प्रश्न है, आ, इसको ए प्लस वन बाई ए बराबर सिक्स है तो ए के power four plus one by A का पावर फोर का मान क्या होगा। सीधा सा बात है, इसको आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर तोड़ते जाइएगा, उधर छत्तीस होगा, फिर इधर घटाते जाइएगा और हो जाएगा, मतलब इसको करते जाइएगा आराम से आपको दो बार में इसका आंसर आ जाएगा। तो अंतिम रूप से जब इसका आपको फाइनल कीजिएगा तो इसका आंसर आएगा ग्यारह सौ चौवन। बहुत आसान सवाल है। कुछ मैथ और रीजनिंग के सवाल आपको मान लीजिए कि बीस रहता है तो चौदह पंद्रह इजी वे में बन जाएगा, चार से पांच क्वेश्चन आपको टफ रहेंगे, ठीक है ना। अब पाँच बटा साठ में निम्नलिखित में से किस भिन्न को जोड़ने पर एक प्राप्त होगा, तो इस तरह के ऑप्शंस के लिए मतलब क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप ऑप्शंस का सहारा ले सकते हैं। तो आप ऑप्शंस में जाइएगा, जब आप बी को जोड़िएगा तो इसका आंसर आपको एक प्राप्त हो जाएगा, मतलब पाँच बटा सात में छः बटा इक्कीस जोड़ेंगे तो एक प्राप्त हो जाएगा। देख लीजिए पानी और शरबत के दो अलग अलग मिश्रण हैं जिसमें पानी और शरबत का अनुपात चार अनुपात एक और तीन अनुपात एक है, उनमें से एक दो एक अनुपात दो के अनुपात में मिश्रण किया जाता है पुनः, तो अंतिम मिश्रण में पानी और शरबत का अनुपात क्या होगा। मतलब क्या, दो तरह का शरबत है, और मतलब कि उसमें पानी का अनुपात एक में चार और शरबत का अनुपात चार अनुपात एक है और दूसरा में आपको तीन अनुपात एक है। अब दोनों को एक दशमलव अनुपात में मिलाना है तो अंतिम रूप से इसका क्या अनुपात होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख लीजिए, पहला आपका शरबत क्या है एक और दूसरा में क्या है आपको मतलब पानी क्या है पहला में चार है और शरबत एक है, तो दोनों को मिला देंगे तो यहाँ पर पाँच हो जाएगा, जोड़ देंगे तो, और यहाँ पर दोनों को जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक है ना। आयतन हमेशा मिश्रण बराबर होता है, ठीक है ना, आयतन हमेशा मिश्रण का बराबर होता है, अतः पहली वाली मिश्रण में से चार था दूसरी वाली मिश्रण में से पाँच गुना करने पर होगा, ठीक है ना। यानी कि आपको ये जो आपको फॉर्मूला हो जाएगा चार गुने चार इंटू एक, ठीक है ना, और गुने चार, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा पाँच गुने चार हो जाएगा। एक मिनट इसको मैं करता हूँ, यहाँ पे हो जाएगा, पहला में हम लोग क्या करेंगे कि चार गुने चार इंटू एक गुने चार बराबर पाँच गुने चार, आयतन को बराबर कर रहे हैं हम लोग। और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये तो पहला हो गया, और दूसरा में क्या हो जाएगा तीन गुने पाँच इंटू वन, ठीक है, और गुने पाँच तो बराबर इस टू, यहाँ पर इस टू है, बराबर क्या हो जाएगा चार गुने पाँच हो जाएगा। दोनों मिश्रण में एक अनुपात दो में मिलाना है, अतः पहली वाली मिश्रण में से एक तथा दूसरी वाली मिश्रण में से दो को गुना करना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिर से हम लोग को देखना पड़ेगा कि क्या होगा, पहला वाला में हो जाएगा सोलह गुने एक बराबर सोलह और चार गुने एक बराबर क्या हो जाएगा बीस गुने एक, यानी कि सोलह और चार हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए सेकंड वाला में क्या हो जाएगा पंद्रह गुने दो कर देंगे, सेकंड वाला में जो है फिर से हम पंद्रह गुने दो करेंगे क्योंकि सेकंड वाला में दो मिलाना है, ठीक है ना, इस टू पाँच गुने दो ये बराबर बीस गुने दो हो जाएगा, यानी कि तीस बट्टा छियालीस बराबर दस बट्टा चौदह होगा। अंत रूप से हमको छियालीस बट्टा चौदह हो जाएगा, यानी कि तेईस बट्टा सात इसका आ जाएगा, ठीक है ना, छियालीस बट्टा चौदह तेईस बट्टा सात आ जाएगा। एलिगेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एलिगेशन से आपको एक से दो प्रश्न आपको रहेंगे ही, ठीक है ना, ऑप्शन बीस का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, कुर्सियों और मेज के मूल्यों का अनुपात नौ अनुपात पाँच है। यदि कुर्सियों का मूल्य मेजों के मूल्य से बयालीस रुपये अधिक है तो मेजों के मूल्य ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। सीधी सी बात है, आपको दोनों का मतलब नौ एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर आपको क्या है, दोनों का अंतर आपको क्या है बयालीस सौ दिया गया है, nine x minus five x कर लेंगे और अंत में हमको एक्स का वैल्यू निकल जाएगा और फिर मेज का मूल्य उसमें से ज्ञात कर देंगे। देख लीजिए मेज क्या है आपको फाइव एक्स वाला वैल्यू इसमें डाल देंगे तो इसका जो सही उत्तर आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा बावन पचास आएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी के दमनकारी, महात्मा गांधी ने दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों के संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए डैश का दौरा किया था, डांडी, साबरमती, चंपारण या चौरा चौरी। नील खेतिहर की मदद के लिए राजकुमार शुक्ल के आह्वान पर ये कहां पर आए थे? चंपारण आए थे। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय अजन्मे बच्चों का दिवस, international day of unborn child, हर वर्ष डैश को मनाया जाता है। आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो माँ के घर में ही मतलब उनकी जो है डेथ हो जाती है कुछ प्रॉब्लम से, ठीक है ना, उसमें व्यक्तिगत और नेचुरल दोनों भी चीज़ें हों, तो वो दिन कब मनाया जाता है, उनके याद में कौन सा दिन मनाया जाता है, ठीक है ना। तो प्रत्येक वर्ष 25 मार्च को जो है अंतर्राष्ट्रीय अजन्मे बच्चों का दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है, ग्यारह का। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि भारत और डैश के बीच में छोटे समुद्री रास्ता पाक जलसंधि और मन्नार की खाड़ी अवस्थित है। बहुत ही फेमस है, भारत और श्रीलंका के बीच में पाक जलसंधि और मन्नार की खाड़ी अवस्थित है। गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए गए बल के लिए उत्पन्न त्वरण वस्तु के निम्न में से किसका व्युत्क्रमानुपाती होता है? गति का द्वितीय नियम आपको पता है कि जो न्यूटन का गति का द्वितीय नियम है वो किसका फार्मूला देता है, तो बल का जो फ्लेक्स मतलब कि फार्मूला होता है F equal to M A. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि किसका व्युत्क्रमानुपाती होगा, तो द्रव्यमान का ये व्युत्क्रमानुपाती होता है, एक्सेलरेशन, ठीक है ना। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका ए का हो जाएगा, डी हो जाएगा, तेरह का। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, कमरों को गर्म रखने के लिए एवं खाना पकाने में उपयोग होने वाले विद्युत तापक में तारों की जो कुंडली होती है उसे क्या कहते हैं? जो खासकर जो हीटर्स होते हैं या जो कॉइल्स होते हैं पानी गर्म करने वाले जो ओपन कॉइल्स होते हैं उसके फिलामेंट को क्या बोलते हैं? देखिए जो बल्ब वाला होगा तो उसको हम फिलामेंट बोलेंगे, जो सौ वाट का बल्ब आता है, अब तो सी एफ एल और एल ई डी आ गया है, लेकिन जो सौ वाट का आता है उसमें तंत्र उसको फिलामेंट बोलेंगे। लेकिन जो गर्म करने वाला होगा, चाहे वो हीटर हो या फिर जो भी कुछ हो पानी गर्म करने वाला, उसके जो मुड़िया कुंडली होता है उसको हम लोग बोलते हैं अवयव एलिमेंट बोलते हैं। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, सुनील ने अपनी यात्रा दो बजकर तैंतीस मिनट और चौंतीस सेकंड दोपहर बाद शुरू किया और अपने गंतव्य पर चार बजकर तैंतालीस मिनट पैंतालीस सेकंड दोपहर पहुंच जाता है। सुनील ने यात्रा प्रारंभ करने में पैंतालीस मिनट सत्ताईस सेकंड के बाद अनिल ने यात्रा शुरू की और गंतव्य पर सुनील के सैंत सुनील के सैंतीस मिनट सोलह सेकंड के बाद पहुंचा, यानी कि सुनील जितना पहुंचा उससे सैंतीस मिनट सोलह सेकंड ज़्यादा समय लिया। अनिल ने अपनी यात्रा कितने सेकंड में पूरा किया? बहुत आसान है, आपको क्या करना है कि दोनों का जो है इनिशियल जोड़ देना है, मतलब देखिए अब फाइनल मतलब यहाँ से क्या है इनिशियल में से इसको इतना जोड़ देना है, दोनों में जोड़ना है, क्योंकि ये बाद में शुरू करता है और बाद में पहुंचता है, ठीक है ना। तो बाद वाला का पहुंचता है, पूछ रहा है कि कितना देर में वो पहुंचा है, उसका हमको पता चल जाएगा कि आरंभ कब किया, पहुंचा कब किया, माइनस कर देंगे तो हमारा दो घंटा दो मिनट बनेगा, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, निम्नलिखित नदियों में से किस नदी का उद्गम नेपाल में है और वो गंगा नदी में आकर मिलती है? आपको पता है, ऑप्शंस देख लीजिए, झेलम, रावी, चिनाब, ये सब के सब तो सिंधु हो जाएंगे, यानी कि जम्मू कश्मीर की तरफ हो जाएंगे, लेकिन एक कोसी नदी है जो नेपाल से सप्तकोसी से निकलती है और गंगा में आकर मिलती है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए एक टर्म है, उसको हम लोग को मिलान करना है, बादल, इंद्रधनुष, विध्वंसक वर्षा, निम्न दाब या बाढ़। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले आपको क्या होगा, निम्न दाब का क्षेत्र बनेगा, ठीक है ना। उसके बाद क्या होगा, बादल आएगा, ठीक है ना, और बादल के बाद क्या होगा, आपको वर्षा होगा, ठीक है ना। वर्षा के बाद आपका इंद्रधनुष रहेगा, फिर बाढ़ आएगा, फिर विध्वंस होगा। तो सत्रह का जो हम मिलान करेंगे तो हमारा जो सही मिलान हो जाएगा, देख लीजिए पाँच सत्रह का जो हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है ना, पाँच एक चार तीन चार दो छः तीन, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नीचे दिए कथनों को हमको निष्कर्ष निकालना है। बोल रहा है कि सभी तालाब कुंड है, सभी तालाब जो है हमारा क्या है, कुंड है, और कुछ कुएं तालाब है, कुछ कुएं जो है तालाब है, कुछ कुएं हैं तालाब है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि कुछ तालाब कुएं नहीं है, कुछ तालाब कुएं नहीं, गलत हो जाएगा, कुछ कुएं कुंड है, ये सही है, सभी कुंड कुएं हैं, गलत हो जाएगा। तो जो एक ही इसका सही बनेगा अठारह का, वो बनेगा ऑप्शन सी बनेगा, ठीक है ना, ऑप्शन सी बनता है, यानी कि केवल निष्कर्ष दो तर्क संगत है, ठीक है ना, सिर्फ स्टेटमेंट जो दो है यही सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से कौन सी एक शर्त नहीं रखी गई थी? समुद्र तट की एक निश्चित सीमा के भीतर नमक तैयार करने की अनुमति, खादी उत्पादन पर टैक्स को हटाना, उसके बाद है राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सविनय अवज्ञा आंदोलन का रोकना होगा। तो ये जो खादी उत्पादन पर टैक्स हटाना जो है ना, ये समझौते का हिस्सा नहीं था। और ये समझौता कब हुआ था? तो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था गांधी समझौता। इसको हम लोग दिल्ली समझौता के भी नाम से जानते हैं, गांधी इरविन समझौता। सेब में निम्नलिखित में से कौन सी एसिड और जो है वह प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? एक बात तो पता है आपको, मैलिक एसिड पाया जाता है, सॉरी मैलिक, हाँ मैलिक एसिड पाया जाता है, और उसके साथ साथ कौन, vitamin A, vitamin A, C कौन सा पाया जाता है? मतलब एसिड और विटामिन की बात की जाता है। मैलिक एसिड तो पता है पाया जाता है, लेकिन एसिड मतलब विटामिन कौन सा पाया जाता है, हमको ये देखना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैलिक एसिड और विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है ना। प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से किसको संश्लेषित करने के लिए करते हैं? यहाँ पे देख लीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं और एच टू ओ ले रहे हैं और अंत में क्या बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं ना, यानी कि ग्लूकोज हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशन किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है, देख लीजिए। आपको पता है कि जो दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है, वहीं पे आपको भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित जो है रेलवे स्टेशन है, ठीक है ना। तो इस आधार पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, बाईस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। धूम रेलवे स्टेशन पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित है। दार्जिलिंग हिमालय रेलवे का एक स्टेशन है जिसकी ऊंचाई जो है आपको बाईस अंठावन मीटर है। धूम रेलवे स्टेशन पश्चिम बंगाल दार्जिलिंग। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनाव आयोग को संसद और राज्य विधानसभाओं के चुनाव का पर्यवेक्षण करने की शक्ति देते हैं? तीन सौ चौदह, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस या फिर तीन सौ चौबीस। आपको पता है कि जो अनुच्छेद तीन सौ चौबीस है, ये निर्वाचन आयोग के अधिकारों से संबंधित है, निर्वाचन आयोग के संबंधित है, तो यही देता है, ठीक है ना। वहीं आप 214 की बात कीजिएगा तो राज्यों में उच्च न्यायालय के गठन की बात करेगा। ये जो 214 की बात कीजिएगा तो राज्यों में उच्च न्यायालय के गठन की बात करेगा। 314 की बात कीजिएगा तो 314 क्या बोलता है कि अनुच्छेद 314 के अंतर्गत कुछ सेवाओं के विद्यमान अधिकारियों के संरक्षण के लिए उपबंध है। बेसिकली आप बोल सकते हैं कि लोक सेवाओं के संबंध में, ठीक है ना। और आप देख लीजिए 341 और 42, 341 और 42 क्या बोलता है कि आपको राष्ट्रपति के आदेश द्वारा अनुसूचित जाति एवं जनजाति का निर्धारण किया जाना है, ठीक है। तो ये भी आपको बहुत महत्वपूर्ण है अनुच्छेद। और अनुच्छेद 343 क्या बोलेगा, 343 यहाँ पर नहीं है, संघ की राजभाषा का उल्लेख है, तो ये चीज महत्वपूर्ण है। इकतालीस और बयालीस क्या बोलेगा, राष्ट्रपति के आदेश द्वारा अनुसूचित जाति एवं जनजाति का निर्धारण, इकतालीस और बयालीस ये भी समझ लीजिए, ठीक है ना। एस टी ये हो जाएगा, इकतालीस हो जाएगा एस सी और ये होगा एस टी, ठीक है। निम्न में से कौन दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, भारत में ही अवस्थित है। आपको पता है कि माजुली नदी द्वीप जो है ब्रह्मपुत्र नदी के मुहाने पर बनता है, ये विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। वर्कला, चौवार, चक्करकर और नितिकता किस राज्य में समुद्री तट है, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या फिर केरल। तो ये आपको जो हो जाएंगे कहाँ पर हो जाएंगे, तो केरल के तट हो जाएंगे। 25 का जो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से क्या हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का कंठ संगीत यानी कि वोकल फॉर्म नहीं है, धमार, पखवाज, ध्रुपद या तराना। जो पखवाज है ये एक वाद्य यंत्र है, ठीक है ना। बाकी सबके सब आपको रेस्ट थ्री ऑप्शन हैं, वो सबके सब क्या हो जाएंगे, वोकल हो जाएंगे। वह कौन सा यूनाइटेड किंगडम के संसद के सात सदस्यों का एक समूह था जिसने ब्रिटिश भारत के लिए वैधानिक सुधारों का सुझाव देने के लिए गठन किया गया था? फ्रेजर, हंटर आयोग, साइमन आयोग या फिर सार्जेंट आयोग। देख लीजिए इसके प्रत्येक ऑप्शन को हम लोग देख लेते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा साइमन कमीशन। आपको पता है कि साइमन कमीशन का जो नियुक्ति किया गया था उन्नीस सौ सत्ताईस में किया गया था और उन्नीस सौ अट्ठाईस में ये भारत आया था। तो इसी का काम था, क्या सात सदस्यीय टीम थी, इसका काम क्या था, ब्रिटिश भारत के वैधानिक सुधारों को सुझाव देने का गठन किया गया था, ठीक है। और देख लीजिए यदि आप बात कीजिएगा मतलब कि इसमें और जो ऑप्शन है जैसे कि हर हंटर आयोग, हंटर आयोग किसका था, तो ये शिक्षा से संबंधित था, ठीक है ना। और इसका गठन कब हुआ था, तो आपको उन्नीस सौ बिरासी के आसपास किया गया था लॉर्ड रिपन के समय में, ठीक है ना, हंटर आयोग का। सार्जेंट आयोग की बात कीजिएगा आप, तो सार्जेंट आयोग का संबंध भी आपको शिक्षा से, ठीक है। और उसके बाद जो फ्रेजर आयोग, फ्रेजर आयोग की बात कीजिएगा तो वो हो जाएगा आपको पुलिस सुधार से। तो एक ही ऑप्शन इसका बनता है, वो बनता है आपको साइमन कमीशन, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा सत्ताईस का। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत में बैंकिंग विनियमन अधिनियम कब पारित किया गया था, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ या फिर उन्नीस सौ उनचास। आपको पता है कि आरबीआई द्वारा जो है जब राष्ट्रीयकरण किया गया था तो उन्नीस सौ उनचास में ही बैंकिंग विनियमन अधिनियम भी आया था, 1949 इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित घटनाओं को काल अनुक्रम में सजाना है हम लोगों को। नादिर शाह के भारत में घुसपैठ करने पर और दिल्ली पर हमला, ठीक है। तो नादिर शाह जो है भारत पर घुसपैठ कब करता है? और उसके बाद आपको बंगाल की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी का हस्तांतरण, हुमायूं के अपने हारे हुए क्षेत्रों को विजित करना और अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की लड़ाई लड़ी। आइए इसको हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। हुमायूं जो है मतलब कि मुगल सिंहासन पर पंद्रह सौ तीस में बैठा था, ठीक है ना, और भारत पर 1540 तक रहा था। और इसका जो सही उत्तर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी बनेगा। सबसे पहले क्या हो जाएगा आपका कि हो जाएगा हुमायूं के अपने हारे हुए क्षेत्र को जीत लिया, ठीक है ना, उनतीस का जो सही उत्तर हो जाएगा सी हो जाएगा। उसके बाद ए हो जाएगा नादिर शाह ने भारत में घुसपैठ करने की कोशिश की। उसके बाद क्या हो जाएगा डी, अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी, ठीक है। और ये तीसरी लड़ाई कब हुई थी? तो 14 जनवरी 1761 को हुआ था, 14 जनवरी 1761 को हुआ था। और बंगाल का दीवानी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को कब दिया गया था? तो 12 अगस्त, 12 अगस्त जो है सत्रह सौ पैंसठ को दिया गया था, सत्रह सौ पैंसठ को दिया गया था, ठीक है। और नादिर शाह जो है कब आक्रमण किया था? तो सत्रह सौ उनचालीस में किया था। और जो है हुमायूं ने अपने हारे क्षेत्र को कब जीत लिया? तो वो करीब उसी के से पहले ही जीत लिया था, ठीक है। अगले प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिए A plus B plus C बराबर टू, तो A square B square C square plus छब्बीस है, तो A cube B cube plus C cube minus three A B C का मान क्या होगा? तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर क्या होता है? A plus B plus C, A square B square plus C square minus A B minus B C minus A C. इस पूरे जो मतलब कि आपको अलजेब्रिक फॉर्मूला को आप लोग को सेट करना है और इसको सॉल्व करना है, तो इसका जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो चौहत्तर आ जाएगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पे करना है। यहाँ पे देख लीजिए इकतीस में, यहाँ पर one plus tan square theta plus one plus tan square theta का इन्वर्स है, यानी कि नीचे कर देंगे तो क्या हो जाएगा वन बाई टेन स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा one plus tan square theta और वो हो जाएगा वन प्लस जो हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस इन्वर्स है तो यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा फिर नीचे आ जाएगा और बराबर के है। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो फाइनल में जो हमारा जो रूट के का वैल्यू पूछ रहा है तो रूट के का वैल्यू हो जाएगा कॉसेक इंटू सेक, यानी कि cosec into sec option A इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक त्रिभुज दिया गया है एबीसी जो है ना डी ई बी ई सी के समानांतर रेखा है जो ए बी और बी सी पर क्रमशः डी और ई बिंदु पर इस प्रकार जोड़ रही है कि A B is to D B one is to six. त्रिभुज ए डी ई और ए बी सी के क्षेत्रफल का अनुपात हम लोग को ज्ञात करना है। मान लीजिए कि ये त्रिभुज हो गया A B C, A B C हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या कर गया है कि डी और ई है, ठीक है ना, तो ये एक है और ये क्या है छः है, ठीक है ना। तो इसके आधार पर चूंकि D E parallel B C है तो क्षेत्रफल भी दोनों का जो है सर्वांग मतलब की कर देंगे, ठीक है ना। तो ए डी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर एक बटा उनचास हो जाएगा इसका सही उत्तर, ठीक है ना। ऑप्शन ए बी बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारत बांग्लादेश भूमि समझौता के संशोधन संस्करण को दोनों देशों द्वारा भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत अंगीकृत किया गया था? एक सौवां संविधान संशोधन जो 2015 में था, जिसमें कि भारत के कुछ भूमि को दिया गया था बांग्लादेश को, भारत ने 111 भूमि को दिया था गांवों को बांग्लादेश को, और उसके तरफ से इक्यावन आया था यहाँ पे। सोमनाथ जीतकर लौटते समय मोहम्मद महमूद कच्छ की खाड़ी के रास्ते क्यों गया था? क्योंकि सामान्य रास्ते पर भोज परमार ने रोक लिया था, क्योंकि महमूद की सेना भटक गई थी, क्योंकि वह रास्ता छोटा था, वह सामान्य रास्ता से ही गया था, क्योंकि सामान्य रास्तों को जो है भोज परमार ने रोक लिया था। यहाँ पर देख लीजिए तालिकोटा का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? बहुत ही फेमस है। तालिकोटा का जो युद्ध लड़ा गया था ये आपको जो है पंद्रह सौ पैंसठ में लड़ा गया था, ठीक है ना, जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ में लड़ा गया था और इसमें विजयनगर, बाजीपुर, अहमद नगर, बीदर, गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं ने लड़ा था, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी हो जाएगा। मिर्जा गालिब किस सम्राट के समकालीन थे? बहुत ही फेमस है ये, जो बहादुर शाह द्वितीय जो थे उनके समकालीन थे, ठीक है ना। मिर्जा गालिब, मिर्जा गालिब का जन्म सत्रह सौ छियानवे में आगरा में हुआ था और मृत्यु पंद्रह फरवरी अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। मिर्जा गालिब महान शायर थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के क्रांति जो है विद्रोह है आंखों से देखा, ठीक है। तो ये सभी इसके संबंध में महत्वपूर्ण है। अकाल तख्त का निर्माण किसने किया था? जो छठे गुरु हरगोविंद सिंह, इन्होंने अकाल तख्त का निर्माण किया था। बाल विवाह को निरुत्साहित करने के वाला अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे मुख्यतः किसके अनुरोध पर पारित किया गया था? देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, बहमन बहराम जी मालबारी, ठीक है ना। इन्होंने ही इसके संबंध में प्रयास किया था और इन्हीं के प्रयास से जो है अठारह सौ इक्यानवे में जो है जो बाल विवाह को निरुक्त करने के लिए प्रयास किया गया था, ठीक है ना। और ये बारह वर्ष उस समय जो है आयु निर्धारित की गई थी, एज कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे देख लीजिए बारह अठारह बीस पच्चीस को पूर्ण विभाजित होने वाले पांच संख्याओं को पांच संख्याओं की सबसे छोटी संख्या क्या है? सबसे पहले इन सब का हम लोग एलसीएम निकाल लेंगे और सब में भाग देकर देखेंगे, जो सबसे मतलब कि परफेक्ट उत्तर आ जाएगा वो हो जाएगा आपका डी आ जाएगा। चलिए दो धनात्मक पूर्णांकों का अनुपात तीन अनुपात चार है, इनका योगफल सत्तर है, प्रत्येक पूर्णांक में कितना जोड़ा चाहिए, चाहे जोड़ा जाना चाहिए कि अनुपात पाँच दशमलव छः हो जाए। आसान है, इसको हम लोग थ्री एक्स फोर एक्स यानी कि हम हमारा क्या हो जाएगा एक का तीस और एक का चालीस निकलेगा। आसान है, इसको सॉल्व कीजिएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा चालीस का, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। दिए गए प्रश्नों के श्रृंखलाओं को समीपस्थ अक्षरों के बीच वाले छोड़े गए हैं और अक्षरों में एक एक करके वृद्धि होती है। निम्नलिखित संख्याओं में से इस नियम का पालन किसमें किया गया है? इसको आप देख लीजिएगा तो इस नियम का पालन किया गया है छः सात आठ ऐसे करके बढ़ता जाता है ऑप्शन ए में। यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे बोल रहा है कि अल्फ़ाबेट है, ठीक है ना, अल्फ़ाबेट के बीच के छह अक्षर को पलट देना है, ठीक है ना, बीच का जो भी छह अक्षर होगा उसको पलट देना है, ठीक है, और पलट कर लिखना है। फिर बोल रहा है, जब पलट कर लिखिएगा फिर बोल रहा है बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाईं और चौथा अक्षर कौन होगा। थोड़ा सा इसमें आपको मेहनत करना पड़ेगा, पलटना पड़ेगा तो, लेकिन आसान है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे दिया गया कि कुछ लीची आम है और कुछ आम खेत है, ठीक है ना, आम मान लीजिए कुछ लीची आम है और कुछ आम खेत है, ठीक है ना, ठीक है ना, एक को हम खेत मान लेंगे, ठीक है ना, एक को लीची मान लेंगे। तो इस आधार पर जो इसका जो सही स्टेटमेंट में निकलेगा निकलेगा देखिए पहला बोल रहा है कि, कि आ, कुछ खेत लीची है कुछ खेत आम है, तो इसका सिर्फ और सिर्फ जो है स्टेटमेंट टू यानी कि निष्कर्ष दो ही निकलेगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे देख लीजिए त्रिकोण, त्रिकोण किसको बोला, बोला जा रहा है? देखिए त्रिकोण बोला जा रहा है आपको हॉकी को, ठीक है ना, और उसके बाद वर्ग बोल रहा है क्रिकेट को, और वृत्त बोल रहा है फुटबॉलर को। यहाँ पे हम बोल रहा है कि केवल हॉकी खेलने वाले कितने होंगे, तो ऑप्शन नौ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए एक को फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद देखना है कि हमको सबसे बेहतर कौन मिलेगा। तो याद रखिएगा इस तरह के प्रश्नों में जब भी हम फोल्ड करते हैं तो ये इसको ढक लेगा, ये इसको ढक लेगा, ठीक है ना, एक मिनट, ये जो है छः जो है दो को ढकेगा, ठीक है ना, और पाँच जो है तीन को ढकेगा और चार जो है आपको एक को ढक लेगा, ठीक है। तो इस आधार पर जो इसका जो सही उत्तर आ जाएगा ये आ जाएगा आपका ऑप्शन, ठीक है ना, चार एक को ढकेगा बिल्कुल सही है, पाँच तीन को ढकेगा और जो है छः दो को ढकेगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आ जाएगा, ये वाला देख लीजिए, ये वाला आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक तस्वीर की ओर इशारा देख करके एक आदमी ने कहा कि इस आदमी का पिता मेरे पिता हैं और मेरा कोई भाई बहन नहीं है, आ, किसकी तस्वीर की और उसने देखा था? बेसिकली वो अपने तस्वीर की ही और देख रहा है, ठीक है ना। अब देख लीजिए, श्री संजय अपने घर से निकलते हैं, दो किलोमीटर जो है उत्तर की ओर चलते हैं, फिर तीन किलोमीटर पश्चिमी ओर चलते हैं, अंत में छः किलोमीटर दक्षिण की ओर जाकर रुक जाते हैं। जो उस दोनों के बीच में न्यूनतम दूरी होगी वो कितनी होगी? बहुत आसान सा है, ये डायरेक्शन का सवाल है, इसको आप लोग बनाइएगा तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका पाँच किलोमीटर आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, नीचे दिए गए श्रृंखला का अगला पद क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए टी से एस हो रहा है, एस से आर हो रहा है, तो आर के बाद क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पे हम लोगों का कि इस जो पैटर्न है इसका अगला पैटर्न क्या होगा। इस पैटर्न में क्या किया गया है, जैसे कि बावन, चौवन और बाईस, चौवन और बाईस को जोड़ा गया है, चौवन बाईस को जोड़ा गया है और ग्यारह इसमें से घटा दिया गया है, ठीक है। इसी तरह देखिए सोलह पैंतीस को जोड़ा गया है, ग्यारह घटा दिया गया है। अब देख लीजिए चौवन और तीस को जोड़ेंगे उसको बहत्तर में से घटा देंगे हम लोग, सीधी सी बात है, तो हमारा क्या उत्तर हो जाएगा, बारह आ जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यहाँ पे चिन्हों को आपस में बदलना है और बदलने के बाद फाइनली इसमें हमको पुट करना है और देखना कि इसका उत्तर क्या होगा। चिन्ह को बदल देंगे, पुट करेंगे, इसका उत्तर हमारा सत्ताईस आ जाएगा। आसान है, इसको आप लोग खुद से बनाइएगा। यहाँ पे देख लीजिए, पेट्रोल में लगी आग को बुझाने के लिए प्रायः जल का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता है, चार ऑप्शन है आपके पास, इतना से देख लीजिए। तो आपको पता है कि जल और पेट्रोल आपस में अमिश्रणीय है और पेट्रोल जो होता है जल की सतह पर परत बना लेता है, ठीक है ना। अब क्या हुआ, हम जितना पानी दिए पेट्रोल उसके जल पे आ गया तो पेट्रोल तो जलता ही रहा, तो इसलिए यहाँ पर बालू का इस्तेमाल किया जाता है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है, जो फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है, पानी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। प्रतिरोध, प्रतिरोधी और बीज संक्रमणकार के रूप में प्रयोग किए जाने वाला गहरे बैंगनी रंग का यौगिक कौन सा है? चार ऑप्शन है, इतना से देख लीजिए। जो प्रतिरोध और विसंक्रमणकारी के रूप में इस्तेमाल होता है गहरे बैंगनी रंग का, उसको हम लोग बोलते हैं पोटेशियम पर मैग्नेट बोलते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर जो हमारा हो जाएगा वो सी हो जाएगा, ठीक है, के एम एन ओ फोर हो जाएगा। रासायनिक तौर पर जल क्या है, एक हाइड्रो हाइड्राइड है, एक ऑक्साइड है, एक हाइड्रोक्साइड है या फिर एक पर ऑक्साइड है। रासायनिक रूप पे जल जो है एक ऑक्साइड है, ठीक है ना, एच टू ओ हाइड्रोजन का जो है ना ऑक्साइड है। यहाँ पे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गौतम बुद्ध को आत्मज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था? गया पता है आपको, गया लुम्बिनी में इसको, गया में, बोध गया में इनको आत्मज्ञान की प्राप्त हुई थी, ठीक है ना। लुम्बिनी में इनका जन्म होता है। सारनाथ में ये काफ़ी उपदेश देते हैं और कुशीनगर में इनका जो है अंत में वहाँ पर जो है इनकी जो है मृत्यु वगैरह होती है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निःशुल्क शिक्षा का अधिकार कुछ सीमाओं के अंतर्गत जो है कहाँ पर प्रावधान है? मौलिक अधिकार के रूप में गारंटी देता है, राजकीय नीति के निर्देशक सिद्धांत के रूप में प्रतिष्ठित है, संविधान के उद्देशिका में रेखांकित है या फिर संविधान में उपेक्षित है। मौलिक अधिकार के रूप में गारंटी करता है, इक्कीस का एक जो है, इक्कीस का क जो है, इसी की गारंटी करता है। अब देख लीजिए निम्नोक्त समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति को सरकारी पद से बचाने के लिए जारी किया जाता है। जो आपको चार पांच प्रकार के रिट जारी किए जाते हैं, तो उसी रिट के संबंध में हम लोग यहाँ पे देखना है। तो जो आपका अधिकार परीक्षा है वो पूछा जाता है, मान लीजिए कि कोई आ, आ, सरकारी पद पर कोई आ, मतलब कि गैर जिम्मेदार व्यक्ति काम करने लगता है तो उसी से अधिकार परीक्षा किया जाता है, ठीक है ना। अनुच्छेद बत्तीस के तहत इसको बताया गया है। परमादेश कब जारी किया जाता है? परमादेश उस समय जारी किया जाता है जब आपको ये बताया जाता है कि आ, कोई व्यक्ति बोलता है कि भाई हमको आ, गलत तरीका से अरेस्ट वगैरह कर लिया है, तो वहाँ पर इसको किया जाता है, ठीक है ना। खरीफ और रबी के संबंध में कौन कथनों जो है ठीक है? आपको खरीफ और रबी फसल का जो बुआई वगैरह होता है तो उसी के संबंध में हमको देखना है कि कौन सा कथन जो है यहाँ पे ठीक नहीं है, गलत है, ठीक है ना। तो खरीफ वर्षा के महीने मतलब खरीफ जो है महीना वर्षा ऋतु से प्रारंभ में आता है और बसंत ऋतु के अंत में फसल कट जाती है। नहीं, खरीफ वर्षा ऋतु में प्रारंभ तो होता है, बात सही है, लेकिन बसंत ऋतु में तो रबी कटता है, उसको तो मार्च मतलब अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। भूकंप की तीव्रता मापने के पैमाने को क्या कहते हैं? रिक्टर पैमाना, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। भूकंप की तीव्रता जो है हमेशा रिक्टर पैमाना से मापा जाता है। भारत में तंबाकू उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? वर्तमान की बात कीजिएगा तो तंबाकू उत्पादन में जो है आंध्र प्रदेश का प्रथम स्थान है। वहीं पर विश्व में तंबाकू स्थापन उत्पादन की बात कीजिएगा तो चीन प्रथम आता है और भारत द्वितीय आता है। अब देख लीजिए कैमरे का कौन सा भाग मानव नेत्र के दृष्टिपटल रेटिना के सदृश है? लेंस, फिल्म द्वारक या फिर शटर। आपको पता है कि रेटिना पर हम लोग के मस्तिष्क में भी एक फिल्म चित्रित होती है, यानी कि तस्वीर बनती है, उसी तरह से कैमरा में फिल्म जो होता है वहां पर तस्वीर बनती है। अगला प्रश्न देख लीजिए, यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए, मतलब ऊपर फेंका जाए, तो गुरुत्वीय त्वरण किस दिशा में काम करेगा? गुरुत्वीय त्वरण तो हमेशा नीचे और खींचेगा ना, तो यानी कि एंटी अपोजिट काम करेगा, गेंद की गति की विपरीत दिशा में। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। राज्यपाल के संबंध में बात की जा रही है कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किसका है? जाकिर हुसैन, अमृता कौर, ममता बनर्जी या फिर सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू आपको पता है कि बहुत ही फेमस स्वतंत्रता सेनानी थी और बाद में स्वतंत्र भारत में ये राज्यपाल भी बनी थी उत्तर प्रदेश की। तो इन्होंने ही कहा था कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया है। भारत में नागरिकों को कितने प्रकार की नागरिकता प्रावधान है, प्रदान की जाती है? तीन, दो, एक या चार, यानी कि नागरिकता जो है भारत में कितने प्रकार की प्रदान की जाती है? तो एकल नागरिकता की बात की जाती है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग जो है किस अनुच्छेद में किया गया है? तो पहला ही अनुच्छेद है, भारत राज्यों का संघ है, ऑप्शन ए ही में इस चीज का जिक्र किया गया है चौसठ में, ठीक है।
भारत राज्यों का संघ है। अनुच्छेद चौबीस, अनुच्छेद चौबीस क्या बोलेगा? चौबीस चौदह वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को जो है यानी कि बलात् श्रम की बात की जाती है यहाँ पे, ठीक है। अनुच्छेद तेरह, अनुच्छेद तेरह क्या कहा गया है कि वह कानून जो मूल अधिकारों के प्रति असंगत अथवा अप्रतिष्ठापूर्ण हो शून्य होंगी, ठीक है ना। और अनुच्छेद 112 क्या बोलता है कि वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया है, ठीक है, यानी कि वित्त वगैरह का, यानी कि आपको समझ लीजिए कि जो बजट वगैरह है इस सब का बात करता है। प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता का शपथ कौन दिलाता है? ऑब्वियसली राष्ट्रपति। अक्सर आप लोग देखते होंगे जब भी शपथ ग्रहण होता है तो राष्ट्रपति ही दिलाते हैं। दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? जो देविका रानी रोरिक, यही आपको पहली भारतीय महिला थी जिनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। भारत में स्थलाकृत मानचित्र निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बनाता है? भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण, भारतीय सर्वेक्षण विभाग, भारतीय भू सर्वेक्षण या भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। जो आपका भारतीय सर्वेक्षण विभाग है, ठीक है ना, भारतीय सर्वेक्षण विभाग है, यही स्थलाकृत मानचित्र बनाता है। और भारत का स्थलाकृत मानचित्र भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा बनाया जाता है। और सर्वेक्षण संगठन का मुख्यालय, भारतीय सर्वेक्षण संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देहरादून में है। और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है स्थापना, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ इकसठ में हुई थी। और भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना, इसकी स्थापना आपको कब हुई थी? तो सत्रह सौ सड़सठ में हो गई थी। चलिए, यह भारत का सबसे प्राचीन विभाग है, ये सबसे भारत का सबसे प्राचीन विभाग है, ठीक है ना। और काफी महत्वपूर्ण जानकारी था यहाँ पे। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? कुल पंद्रह न्यायाधीश होते हैं जो तीन वर्ष के अंतराल पर उनका जो है टर्म चेंज होते रहता है। तमाशा किस राज्य की नृत्य है? बहुत फेमस है, महाराष्ट्र में ये फेमस है तमाशा, ठीक है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कहाँ पर अवस्थित है? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, ठीक है ना। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका हो जाएगा कोलकाता, ठीक है ना, कोलकाता। अगला प्रश्न देख लेते हैं। पच्चीस लड़की की औसत ऊंचाई एक दशमलव चार मीटर है, इसमें से पांच लड़कों को छोड़कर जाने पर औसत ऊंचाई जीरो दशमलव पाँच मीटर बढ़ जाती है। छोड़कर जाने वाले पांच लड़कों की औसत ऊंचाई कितनी है? आ, ये जो है एवरेज का सवाल है, इसको आप लोग बनाइएगा, बहुत आसान है, आ, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा लेकिन आसान है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक कुर्सी, एक मेज तथा एक चारपाई का औसत मूल्य जो है चौदह सौ रुपया है, जबकि एक मेज, एक चारपाई और एक अलमारी का औसत मूल्य सत्रह सौ रुपया है। एक अलमारी का मूल्य चौदह सौ रुपया है, तो कुर्सी का मूल्य ज्ञात करिए। ये देखिए सवाल इस तरह के आसान होते हैं लेकिन यहाँ पे कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ता है और इस तरह के एक दो क्वेश्चन आपको BiharSiMains में रहेंगे। मान लीजिए इस तरह के नहीं रहते हैं तो सत्रह सत्रह मेंस में कैसा पूछा गया था कि वो सोमवार, मंगलवार, बुधवार का टेम्परेचर इतना है, तो उस तरह टाइप का, बस उसी पैटर्न पर यह भी सवाल है, ठीक है ना। तो इसको आप बनाएगा तो इसका जो उत्तर आपका आ जाएगा सी आ जाएगा, पाँच सौ रुपया आ जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक व्यक्ति ने पैंतालीस रुपया का एक भाग चार परसेंट की दर पर और शेष का छह परसेंट की दर पर निवेश किया। यदि उन दोनों के भागों में से उनकी वार्षिक आय बराबर है तो औसत ब्याज की दर कितनी होगी?
ठीक है, तो एक्स बट्टा चार बट्टा एक सौ हो जाएगा, एक एक्स भाग को मतलब कि चार परसेंट पर, और पैंतालीस हज़ार माइनस एक्स, पैंतालीस हज़ार माइनस एक्स को आपने कितना पर बेचा, छः पर बेचा, ठीक है ना, छः परसेंट पर बेचा, सबका आय बराबर है। तो दोनों को हम लोग जब निकालेंगे तो एक्स बराबर हमारा सत्ताईस सौ रुपया निकल जाएगा, ठीक है ना। तो दोनों भाग का ब्याज वार्षिक आय जो हो जाएगा दो गुने सत्ताईस बट्टा चार गुने एक सौ हो जाएगा, औसत ब्याज जो हमारा जाएगा चार दशमलव आठ आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, यदि सचिन पचास हजार रुपया लगाकर एक व्यापार आरंभ करता है और छह माह बाद आठ अस्सी हजार रुपया लगाकर नितिन इस व्यापार में साझी हो जाता है, तीन वर्ष बाद चौदह हजार चौबीस हजार पाँच सौ रुपया मिलता है, तो कितना होगा। तो देख लीजिए, सचिन जो है पचास हजार लगा करके तीस छत्तीस महीना तक रहा है और जो है आपका नितिन जो है अस्सी हज़ार रुपया लगा कर कितने महीना तक रखा रहा है, तो तीस महीना तक रहा है। अब दोनों का अनुपात निकाल के उसका दोनों का परसेंटेज भी हम लोग निकाल लेंगे, आसान है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी आ जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो टोटल रुपया निकलेगा किसका हम कौन में पूछ रहा है, तीन वर्ष बाद कुल लाभ में से सचिन का भाग जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका दस हज़ार पाँच सौ होगा, जो कि यहाँ पे कहीं नहीं है, दस हज़ार पाँच सौ होगा जो कि यहाँ पे कहीं नहीं है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, किसी कार्य को संपन्न करने में ए बी की तुलना में दो गुना और सी की तुलना में तीन गुना समय लेता है, वे तीनों मिलकर इस कार्य को एक दिन में पूरा करते हैं, ए अकेला इस कार्य को कितना दिन में पूरा करेगा। बहुत आसान सवाल है, सबके क्षमता को करने के बाद हम लोग जो है एक दिन में तीनों खत्म करता है तो उसको कर देंगे, तो उसका हमारा आंसर जो आ जाएगा सी आ जाएगा, यानी कि छः आ जाएगा। कौन सा कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड है? सुक्रोज, ग्लूकोज, ग्लूकोज फ्रुक्टोज या उपयुक्त सभी। जो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज है वही आपको मोनोसेकेराइड हो जाएगा, ठीक है ना, बाकी सब आपको जो है हो जाएंगे पॉलीसेकेराइड हो जाएंगे, ठीक है। तो 76 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म के परिणाम स्वरूप ऊर्जा किस रूप में तुरंत रखी जाती है? पायरुविक एसिड, एटीपी, एडीपी या ग्लूकोज? एटीपी के रूप में रखा जाएगा। सत्तर का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। देख लीजिए ग्लिसरॉल का आईयूपीएसी नाम क्या है? ग्लिसरॉल को बोला जाता है प्रोपेन वन टू थ्री ट्राइऑल, ठीक है ना, इसका इस्तेमाल आपको विस्फोटकों के निर्माण में किया जाता है। मनुष्य में बौनापन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? यानी कि मनुष्य में जो बौनापन होता है उसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि से ही आपको जो है वृद्धि हार्मोन पिट्यूटरी ग्रंथि से ही स्रावित होता है, ठीक है ना, और यही जो है बौनापन के लिए आपको उत्तरदायी होता है। पानी के पाइपों के विनिर्माण में किस पॉलीमर का उपयोग किया जाता है? पीवीसी पाइप का इस्तेमाल, पीवीसी का इस्तेमाल जो है पानी वाले में किया जाता है और बिजली का जो तार का जो कवर बनाया जाता है उसमें भी किया जाता है। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में किन शब्दों को नहीं जोड़ा गया? आपको पता है तीन शब्द नहीं जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथनिरपेक्ष और अखंडता, तो ठीक है ना, तो यहाँ पे गुट निरपेक्ष नहीं जोड़ा गया था, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, इसको नहीं जोड़ा गया था। निम्न में से किसे संविधान सभा का सलाहकार नियुक्त किया गया था? संविधान सभा का सलाहकार नियुक्त किया गया था, ठीक है ना, H V R Ayyangar, Prem Bihari Narayan Raizdan, B N Rao या एल एन मुखर्जी, ठीक है, इसको इतना इतना से देख लीजिए। देखिए एल एन मुखर्जी को संविधान सभा का मुख्य प्रारूप चीफ ड्राफ्टरमैन, ठीक है ना, नियुक्त किया गया था, ठीक है। और जो आपको सलाहकार की बात कीजिएगा तो वी एन राव जो है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमको पता संविधान सभा का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था, तो वी एन राव हो जाएंगे, ठीक है। और आपको यदि बोलेगा कि मुख्य प्रारूप यानी कि मुख्य जो चीफ ड्राफ्टमैन कौन थे, तब हो जाएगा आपको एल एन मुखर्जी होंगे, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे हमको पूछ रहा है कि सभा का जो है संविधान सभा का सभा का सलाहकार कौन था, तो यही हो जाएंगे, बी एन राव हो जाएंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत सहकारी समिति को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था? काफी फेमस प्रश्न है। संतानवा संविधान संशोधन दो हज़ार ग्यारह आया था, उसी के तहत सरकारी संस्थानों को जो है कहाँ पर रखा गया, तैंतालीस के ख में इसका स्थान दिया गया था और इसको जो है संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और वर्तमान में सहकारी मंत्रालय का गठन हुआ है। प्रथम सहकारी मंत्री किसको बनाया गया है? गृह मंत्री राजनाथ सिंह को बनाया गया है। तो इस चीज़ को भी आपको याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, मेगास्थनीज किसके शासनकाल में आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, ठीक है। अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय को हो जाएगा, वेन सांग हर्षवर्धन और सेंट थॉमस गोंडा फर्निस के कार्यकाल में आया था। तो इस तरह से आप मिलान कर लीजिएगा। यहाँ पे देख लीजिए, मिलान करना है, कुछ एजेंसियां हैं, ब्रिटेन, ब्रिटेन की एजेंसियां क्या है, एम आई सिक्स है। इजराइल की क्या हो जाएंगी, मोसाद हो जाएंगी। रूस की क्या हो जाएंगी, जी आर यू के बी, और जर्मनी की क्या हो जाएंगी, बी एन डी। तो इस आधार पर इसका मिलान आप लोग कर लीजिएगा। महिलाओं को स्त्री शक्ति पुरस्कार निम्नलिखित में से किस में दिया जाता है? एथलीट्स में उसकी विशेषता के लिए, खेलकूद में उसकी विशेषता के लिए, या फिर महिलाओं के बेहतरी और उसके साहस और पराक्रम के लिए, राष्ट्र और जनता की उनके योगदान के लिए। खेलकूद में उनकी उत्कृष्टता और महिलाओं की बेहतरी के लिए दिया जाता है, यानी कि दो और तीन बनता है ऑप्शन, और ये प्रत्येक साल जो है आठ मार्च को दिया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि यहाँ पे हम लोग को मिलान करना है, ठीक है ना। कनाडा, कनाडा का क्या हो जाएगा, ओटावा, ओटावा ग्रीस क्या हो जाएगा, एथेंस, ठीक है ना। सीरिया का दमिश्क हो जाएगा और नाइजीरिया का लागोस हो जाएगा। इस आधार पर इसको मिलान कर लेना है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? चार ऑप्शन है, आर भानुमति, इंदु मल्होत्रा, फातिमा बीबी या फिर इंदिरा बनर्जी। ऑब्वियसली आपको फातिमा बीबी हो जाएंगे, ऑप्शन डी। यहाँ पे देख लीजिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेलकूद संस्थान पटियाला में स्थित है, इसलिए सही है। भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय कोलकाता में अवस्थित है। तो 89 का जो सही उत्तर हो जाएगा आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ए और दो दोनों सही, यानी one and B both are true. निम्न में से पश्चिम एशिया का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? जॉर्डन, साइप्रस, त्रिपोली या फिर लेबनान। लेबनान को आपको बोला जाएगा पश्चिम एशिया का जो है स्विट्जरलैंड बोला जाएगा। ये भूमध्य सागरीय जलवायु का देश है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी नदी पोलैंड एवं जर्मनी की सीमा बनाती है? ओडस, एल्बे, एब्रो या फिर पो नदी। जो ओडस नदी है यही आपको जर्मनी और पोलैंड की सीमा बनाती है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्न में से कौन सा महादेश गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है? अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, अमेरिका या फिर ऑस्ट्रेलिया। जो आपका उत्तरी अमेरिका महादेश है वो जो है गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है, ठीक है ना। और नई दुनिया का देश इसे कहा गया है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
यहाँ पे देख लीजिए, मिलान करना है, जो लोअर अर्थ ऑर्बिट होता है, ठीक है ना, भू निकट कक्ष होता है, वो आपको कहाँ से कहाँ तक हो जाता है, 200 से 600 किलोमीटर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखिए भू निकट कक्ष क्या हो जाएगा, हाँ ये तो निम्न भूकक्ष क्या हो जाएगा, एक मिनट, निम्न भूकक्ष यानी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपको दो सौ से छः सौ हो जाएगा, यानी कि ए, ए का जो सही उत्तर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, ठीक है ना। भू निकट कक्ष, भू निकट कक्ष क्या हो जाएगा, छः सौ से लेके एक हज़ार हो जाएगा। भू समतुल्य कक्ष आपको पता है कि छत्तीस सौ, छत्तीस हज़ार किलोमीटर हो जाएगा। और दीर्घवत, दीर्घवृत्तीय मोयाइन कक्ष क्या हो जाएगा आपको पाँच सौ से लेकर के उनचालीस आठ तीन चार हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस आधार पर तिरानवे का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अट्ठाईस फरवरी को प्रत्येक वर्ष जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन क्या हुआ था? विक्रम साराभाई का जन्म, डॉक्टर सी वी रमन का जन्म, अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस में, सॉरी, उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो सी वी रमन ने की खोज की थी जिसके बाद रमन प्रभाव कहा गया था, प्रथम अंतरिक्ष यान छोड़ा गया था। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। उन्नीस सौ अट्ठाईस में सी वी रमन ने वह खोज की थी जिसे रमन प्रभाव जाना गया था। इसी के उपलक्ष्य में जो है अट्ठाईस फरवरी को प्रत्येक वर्ष विज्ञान दिवस मनाया जाता है। प्राशुल्क और व्यापार प्रासंघ समझौता, जिसको हम लोग गेट बोलते हैं, जी ए ए टी, ठीक है ना, और बाद में यही डब्ल्यू टी ओ बन गया। तो गेट की स्थापना जो है किस वर्ष अस्तित्व में आया था? उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पैंतालीस या फिर उन्नीस सौ अड़तालीस। तो पंचानवे का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तालीस में। देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस में गेट जी ए टी गेट, ठीक है ना, जी ए टी गेट जो है तेईस देशों के द्वारा तीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हस्ताक्षर किया गया था और एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को ये एग्जिस्टेंस में आ गया था, ठीक है ना। और फिर उन्नीस सौ पंचानवे यही, उन्नीस सौ पंचानवे में यही डब्ल्यू टी ओ बन गया, वर्ल्ड मतलब कि जो विश्व व्यापार संगठन बन गया, ठीक है ना। और इसका जो सबसे लेटेस्टवा सदस्य बना था एक सौ चौंसठवां, वो बना था आपको 2016 में अफगानिस्तान बना था। यानी कि वर्तमान में एक सौ चौंसठ देश हैं जो डब्ल्यू टी ओ के विश्व व्यापार संगठन के जो है सदस्य हैं। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा वर्ष दो हज़ार, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए किस सम्मान की स्थापना की गई थी? आपको पता है कि प्रत्येक वर्ष सरस्वती सम्मान दिया जाता है, इन्हीं की स्थापना की गई थी। जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? ऑब्वियसली केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक होगी। आनंद वन की स्थापना किसने की थी? आनंद वन की बात की जा रही है तो बाबा आमटे हो जाएगा, आनंद भवन मोतीलाल नेहरू हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब कुछ आपको याद रखना है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? चेन्नई में, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अमीर खुसरो सरोद, यानी कि मिलान करना है कि हमको कौन सा गलत है। भीमसेन जोशी गायन बिल्कुल सही है, उत्पल दल फिल्म ये भी समूह महाराज जो है कथक ये भी सही है, लेकिन अमीर खुसरो सरोद नहीं होगा, अमीर खुसरो जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपको सितार हो जाएंगे, ठीक है ना, ये हो जाएंगे सितार। तो इस आधार पे आज आपने 100 प्रश्नों का एक और बेहतरीन सेट देखा है। आप क्या इसके कट ऑफ 72 को क्रॉस कर पाते हैं वो कमेंट बॉक्स में बताएं। यदि आपको किसी प्रश्न के उत्तर पे डाउट है तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखें। और यदि 70 प्लस करते हैं और 75 तक जाते हैं तो आपकी अच्छी, और 75 प्लस जाते हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर समझी जाएगी, और 70 से कम आते हैं तो आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे साथ बने रहें इस तरह के और बेहतरीन सेट को पाने के लिए।